omshanti. आप सबको दो नवंबर की श्री वरदान में स्वागत है। परमपिता परमात्मा को राज़ी करना, सच्चे साहेब को राज़ी करना, सच्चे साहेब को के परमपिता परमात्मा जिसको हम भगवान या अल्लाह या जिहोवा कहते हैं, उनको राज़ी करने वाले परमात्मा में कहते हैं कि राज़युक्त, योगयुक्त और युक्तियुक्त भव। तो सच्ची दिल से साहेब को राज़ी करने वाले राज़युक्त, युक्तियुक्त, योगयुक्त भव। बाप दादा का टाइटल दिल वाला दिलाराम है, बुद्धि वाला बुद्धिराम नहीं, दिल वाला दिलाराम। मतलब उनको वो बच्चे पसंद आते हैं जो कि उनके दिल को जीत पाते हैं, बुद्धि को नहीं। इस दुनिया में हैं बहुत सारे बुद्धिजीवी, साइंटिस्ट बैठे हुए इतने सारे, लेकिन परमात्मा को वो बच्चे अच्छे लगते हैं, प्यारे लगते हैं जो कि उनके दिल पर चढ़ पाते हैं या उनकी बातों को वो फॉलो करते हैं। जो सच्ची दिल वाले बच्चे हैं उन पर साहेब राज़ी हो जाता है। दिल से साहेब को याद करने वाले सहज ही बिंदु रूप बन सकते हैं, दिमाग से नहीं। सारी दुनिया मंत्र जप तप करके दिमाग से याद करती है, लेकिन दिल से याद करना मतलब उनके साथ में रिश्ता रखना, उनकी बातों को मानना। वह बाप की विशेष दुआओं के पात्र बन जाते हैं। सच्चाई की शक्ति से समय प्रमाण उनका दिमाग युक्तियुक्त, सच्चाई की शक्ति से परमात्मा के साथ में सच्चे हैं, इसलिए उनका जो दिमाग है वो युक्तियुक्त, मतलब तरीके तौर तरीके निकाल लेता है कोई भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के। यथार्थ कार्य स्वतः ही करता है। देखो, दिल से परमात्मा को जीता तो बुद्धि भी खुलनी शुरू हो जाती, परमात्मा कहते हैं। लेकिन हम ज़्यादातर अपनी डिवोशंस, अपने जितनी भक्ति मार्ग है, सब मंत्र जप तप श्लोक आदि बुद्धि वाले कार्य करते हैं और फिर बोलते हैं कि पता नहीं किस जन्म में परमात्मा मिलेंगे हमें। परमात्मा कहते हैं मैं मंत्र जप तप यज्ञ से मैं मिलता नहीं हूँ, भगवत गीता में लिखा हुआ है। और कहीं और धर्मों में भी दिखाया गया है कि जो भी हम कर्म कांड करते हैं उनसे परमात्मा मिलते नहीं हैं, परमात्मा सच्चे दिल वालों से मिलते हैं। तो सच्चाई की शक्ति से समय प्रमाण उनका दिमाग युक्तियुक्त यथार्थ कार्य स्वतः ही करता है। भगवान को राजी किया हुआ है, इसलिए हर संकल्प, बोल और कर्म यथार्थ होता है। क्योंकि परमात्मा को राजी किया है, उनके हिसाब से हम चल रहे हैं, उनकी गाइडेंस से हम चल रहे हैं, तो ऑटोमेटिकली जो भी हम कर्म कर रहे हैं, जो भी हम बोल रहे हैं, सोच रहे हैं, वो सब कुछ यथार्थ होता है। वह राज़युक्त, युक्तियुक्त, योगयुक्त बन जाते हैं ऑटोमेटिकली। उनको सारे राज दिखने शुरू हो जाते हैं जो कि हम अपनी पांच कर्म इंद्रियों से दुनिया में सर्च कर रहे होते हैं कि क्या इसका, इसका आंसर क्या होगा, ये प्रॉब्लम का आंसर क्या होगा, इससे बात करें, उससे बात करें, ऐसे ढूंढें। ऑटोमेटिकली हमें राज पता होते हैं कि क्या होने वाला है, क्या होगा और उसमें फ़ायदा क्या है, और हम युक्ति युक्त चल पाते हैं।
और योग युक्त रह पाते हैं इसलिए, क्योंकि हम हर कार्य, हर बोल, हर संकल्प हम जितना हो सके हम परमात्मा की याद में करने की कोशिश करते हैं। और ये सब कुछ परमात्मा कह रहे हैं सिर्फ एक शब्द, सच्ची, और नेक्स्ट दिल। तो हम कितने सच्चे दिल से परमात्मा को याद करते हैं कि या हम उनको मतलब से याद करते हैं, ये सारी चीज़ें हम खुद ही जानते हैं और किसी को हमें बताने की ज़रूरत नहीं है। ये सब कुछ पता करने के लिए आप rajyoga सीखिए, उससे आपको पता चलेगा कि परमात्मा हमसे चाहते क्या हैं। सेवन डेज का कोर्स है जिसमें परमात्मा ने अपनी सारी रचना अपने बारे में, आत्मा के बारे में, हमारा उनके साथ संबंध क्या है, उन सब चीज़ों के बारे में बता दिया, खुलासा कर दिया है। आज जितने भी ग्रंथ हैं इस दुनिया में, उन ग्रंथों शास्त्रों से भी ज़्यादा ज्ञान आज हमें यहाँ मिल रहा है। उनका निचोड़ तो मिल रहा है, लेकिन उसमें और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि हमें मिल रहा है, क्योंकि परमात्मा ने कहा है, खुद ही कहा है हाँ, कि चाहे कि चाहे आप चाहे सारे जंगल को आप कलम बना दो, सारे समुद्र को स्याही बना दो, फिर भी आप मुझे मेरे बिना पहचान नहीं सकते। अनंत कहा है उनको, तो बेअंत है, अनंत है, क्या है उसका मतलब? इसका मतलब जितने भी हम ग्रंथ पढ़ते हैं, जितने भी हम शास्त्र पढ़ते हैं, वो तो कुछ पेजेस है ना, उसके अंदर तो सब कुछ तो हो नहीं सकता। तो इसका मतलब अनंत को जानने के लिए अनंत से ही सुनना पड़ेगा। वो किसी किताब के अंदर उनको हम डाल नहीं सकते कि इतनी सीमित किताब के अंदर वो हैं, नहीं, वो अनंत हैं। तो वही आकर के अनंत जो प्लान है उनका, जो भी प्लान किया है उन्होंने सारी दुनिया के बारे में, वो ही हमें समझा सकते हैं, जो कि अब हम सीख रहे हैं brahmakumaris इसके माध्यम से। आप भी आइए और सीखिए। omshanti इसके साथ।